दोस्तों, आप बाइक तो चलाते ही होंगे, तो क्या आपने कभी सोचा है कि स्प्लेंडर, Deluxe, Platina, Pulsar, ये जो सारे bikes के नेम हैं, क्या आपने कभी सोचा है कि इनका इंग्लिश में क्या मीनिंग होता है? दोस्तों, जब आप अपने बेटे या अपनी बेटी का नाम रखते हो, कालू, शालू, जो भी आप अपने नाम रखते हो, तो उन नेम्स में भी कुछ ना कुछ रहस्य छिपा होता है, कुछ ना कुछ स्पेशल होता है। तो ऐसे ही कंपनी ने भी जब इनको स्प्लेंडर, Deluxe, ETC जो भी इनके नेम रखे हैं, उनके अंदर कोई ना कोई सीक्रेट या कोई ना कोई इंग्लिश वर्ड छुपा हुआ है। तो चलिए इस वीडियो को देख लेते हैं और इस वीडियो में सीख लेते हैं कि जो bikes के नेम हैं उनका इंग्लिश में मीनिंग क्या होता है। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना ना भूलें। हेलो दोस्तों, you are watching the rural fight with Som sir. तो चलिए इस वीडियो में हम सीखते हैं कि bikes के नेम का मीनिंग क्या होता है। तो सबसे पहले हम लेते हैं आम घर में पाई जाने वाली बाइक, जिसे हम सी डी Deluxe कहते हैं। तो क्या आपने सोचा Deluxe का मीन्स क्या होता है? तो Deluxe मीन्स होता है शाही। ये वर्ड आप बाइक में भी सुन सकते हैं और खाने में भी सुन सकते हैं कि Deluxe थाली में आपको ये ये चीज़ें ऑफर की जाएंगी। तो Deluxe का मीन्स होता है शाही। So let's have a look at the next. तो नेक्स्ट है हमारी स्प्लेंडर। स्प्लेंडर बहुत ही अच्छी बाइक मानी जाती है। मैं यहाँ पे किसी कंपनी की ऐड नहीं कर रहा हूँ, बट आ, हर रोज़ जो व्यक्ति इसको यूज़ करते हैं वो ऐसा बताते हैं, ऐसा मानते हैं। तो स्प्लेंडर का मीन्स क्या होता है? तो स्प्लेंडर का मीन होता है शान शौकत। तो चलिए let's have a look at the next bike. तो नेक्स्ट है हमारी Pulsar. Pulsar का मीनिंग आपने कभी सोचा नहीं होगा कि Pulsar का मीनिंग क्या हो सकता है। तो Pulsar एक घूमतू तारे होते हैं। Pulsar क्या होते हैं? बहुत तेजी से घूमने वाले तारे होते हैं, उनको हम Pulsar कहते हैं। So let's have a look at the next. Next है हमारी शाइन। शाइन एक होंडा कंपनी की बाइक है। तो शाइन का मीन्स क्या है? शाइन मीन्स होती है चमक। शाइन मीन्स क्या होती है? चमक। तो अगली बाइक है हमारी पैशन। पैशन मीन्स क्या होता है? पैशन मीन्स होता है आपका जुनून। कहते हैं ना कि आपके अंदर पैशन होना चाहिए, तो पैशन मीन्स जुनून। Let's have a look at the next. Next है हमारी विक्टर। विक्टर को हम कहते हैं विजेता। और जैसे ही हम कोई भी मैच जीतते हैं तो वहां लिखा रहता है विक्ट्री या वॉन। तो विक्ट्री का मतलब क्या होता है? जीत। और विक्टर का मतलब होता है, विक्टर का मीन्स होता है विजेता। So let's have a look at the next. Next जो बाइक है हमारी वो है अपाचे, टीवीएस अपाचे। आपने बहुत चलाई भी होगी और आपने देखी भी होगी। अपाचे का मीन्स क्या होता है? तो अपाचे का मीन्स होता है दुश्मन। अब ये तो मुझे नहीं पता कि कंपनी ने ऐसा नेम क्यों रखा, लेकिन अपाचे कुछ सोच समझ के रखा होगा। उसका जो हिंदी मीनिंग है वो है दुश्मन।
So let's have a look at the next. Next जो हमारी बाइक है वो है ग्लैमर। ग्लैमर मीन्स होता है, ग्लैमर मीन्स होता है आकर्षण, जो आपको आकर्षित करे, जो आपको फैसिनेटेड करे, मोहित करे, आकर्षण का केंद्र बनी रहे। जैसे हमारे गांव में कोई अच्छी सी चीज़ आ जाती है तो हम उसके प्रति क्या होते हैं, अट्रैक्टेड होते हैं, तो उसे हम बोलते हैं ग्लैमर। तो मैंने कहा था ना कुछ ना कुछ हिडन वर्ड होता है, तो हिडन मीनिंग है इसके अंदर। देखो ग्लैमर के अंदर क्या है, हिडन मीनिंग है कि अट्रैक्टेड है, आकर्षण है इसके अंदर।
Look at the next. So let's have a look at.
नेक्स्ट है Avenger. Avenger, अवेंज मीन्स होता है बदला लेना। रिवेंज और अवेंज दो वर्ड होते हैं, तो अवेंज मीन्स होता है बदला लेना, और ई आर जहां पे भी लग जाए तो वो हो जाता है बदला लेने वाला। तो Avenger प्रतिशोधी कह सकते हैं या फिर बदला लेने वाला। तो एट the last, आज की इस वीडियो में मैं लास्ट वर्ड लूंगा। लास्ट वर्ड से मैं पहले बता दूं, यदि आपको मैंने नौ बाइक्स के नेम बताए हैं और आपको पसंद आए हों तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और कमेंट करके मुझे बता सकते हैं कि आपके पास कौन सी बाइक है और उसका मीनिंग क्या आपको पहले से पता था। तो चलिए लास्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं, लास्ट मीनिंग की तरफ बढ़ते हैं और लास्ट बाइक की तरफ बढ़ते हैं। तो लास्ट है हमारा Royal Enfield. Royal Enfield की एक अलग ही कहानी है। द एनफील्ड एक साइकिल के नाम से एक कंपनी थी जो कि 1901 में इस्टेब्लिश की गई थी या फाउंड की गई थी, ठीक है। और किस देश में ये कंपनी है और किस देश में ये फाउंड की गई थी उसका नेम आप स्क्रीन पर पढ़ सकते हैं। तो ये एक साइकिल के नाम से कंपनी थी और साइकिल को ही देख करके इन्होंने इसका, अ, जो, अ, आकार है, जिसको जो इसका डिज़ाइन है उसको बदला और डिज़ाइन इसको डिज़ाइन किया एज ए बाइक। तो बाइक के साथ इन्होंने नाम लगाया रॉयल, तो तब से बन गई ये the Royal Enfield या फिर Royal Enfield. तो आपको पता चल गया होगा रॉयल का मीन्स होता है राजसी, राजाओं जैसी, राजसी मतलब राजाओं जैसी, तो राजसी रॉयल और Enfield the Enfield cycle company, तो वहां से इन्होंने एनफील्ड को उठाया है। तो आशा करता हूं कि आपको ये टेन बाइक्स के नेम बहुत पसंद आए होंगे। यदि आपको, आपको पसंद आए हों तो, अ, आपको जो करना है वो कर सकते हैं। सो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। See you, by the time, take care, be happy.